हालो फ्रेंट्स। आज हम गुलाब के पोदे को एर लेरिण मेंटड से ग्रो करेंगे। इसके लिए मैंने इस पोदे की यह दगए यह बृंच्च स्लेक्ठच की है। एर लेरिण ऐसा मेंटड़ है। जिससे आप प्लांट्स को इजी ग्रो कर सकते हैं, और इसमें ज्यादा मेहनत करने की विजूरत नहीं होती और रिजल्ट आपको 100% मिलते हैं सबसे पहले जो काटे हैं उनको हम हटा लेंगे अब हम क्या करेंगे 2-3 cm तक जो स्कीन है उपर जो कवर होता है ब्रांच के वो हम हटा लेंगे यह देखिया ऐसा है और एक रिंग डवलप करेंगे अच्छी तरह स्किन रिमूव करनी है हमें यह देखिया हमने रिंग डवलप कर लिया है अब इस रिंग के उपर हम एलोवेरा जल लगा देंगे ताकि रूर्स जल्दी डवलप हो और हैल्दी हो अब हम नॉर्मल गार्डन सोईल का एक पेस्ट बनाएंगे और इसके उपर भांध देंगे अब इस पॉलिथिन को हम नीचे बांदेंगे यहां पर जहां आपने रिंग डवलप किया है उससे एक इंच नीचे बांदें इसको पॉलितिन को अच्छे से बांधने के बाद हम क्या करेंगे जो हमने पेश्ट बनाया है नॉर्मल गार्डन सोयल का वो इसके अंदर डाल देंगे और उपर से इसको फिर दुबारा बांध देंगे बांधते टाइम इस चीज़ का अध्यान रखें कि जो रिंग आपने डवलप किया है उसके चारो तरफ मिट्टी आने चीए और इसको एक इंच उपर से बांदें और एक इंच नीचे से बांदें अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ता कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुँचे यह 45 डेज बाद की अपडेट है आज हम देखेंगे इसकी रूट्स वगरा डवलप हुई है या नहीं हुई है प्लांट की ग्रोध देखी कितने अच्छी चल रही है फ्लारिंग भी सुरू हो चुकी है इसमें चलिए इस पॉलितिन को अढ़ा के देखते हैं रूट्स कैसी डवलप हुई है यह देखेंगे इसकी रूट्स बिल्कुल है अब यह रूट्स के नीचे जो एक्स्टा पॉर्सन है ब्रांच का इसको हम कट कर देंगे और इसके लिए सोईल कमपोजिशन मैंने लिया है 70% नॉर्मल गार्डन सोईल 30% वर्मे कमपोस्ट I hope यह वीडियो आपको informative लगी होगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी informative वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिंग